हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आपने थंबनेल और टाइटल में देख ही लिया है, मेरे पास है icici bank का कोरल रुपे क्रेडिट कार्ड, जिसमें मेरे को लिमिट इंक्रीज का ऑफर मिला है, वो भी चार लाख बीस हजार रुपए का। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपको लिमिट इंक्रीज कैसे करना है, साथ ही में मुझे ये वाला ऑफर कैसे मिला है, आपको कैसे मिल सकता है। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मेरा सिबिल स्कोर कितना है, जब मेरे को ये लिमिट इंक्रीज का ऑफर मिला है तो सिबिल स्कोर कितना है, क्योंकि बहुत सारों के मन में ये डाउट होता है कि भाई आपका सिबिल स्कोर हाई है इसलिए आपको यहाँ पे ऑफर मिल गया। इसी के साथ मेरा क्रेडिट कार्ड कितना पुराना है, साथ ही में मेरे पास icici bank के कौन कौन से क्रेडिट कार्ड हैं जिनको मैं यूज करता हूँ, साथ ही में icici bank अपने क्रेडिट कार्ड यूजर्स का लिमिट कितनी बार यहाँ पे इंक्रीज करता है, मतलब समथिंग एक साल में लिमिट इंक्रीज का आपको कितनी बार ऑफर मिलता है। ओवरऑल आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है। अगर आपके पास icici bank का क्रेडिट कार्ड है या फिर आप फ्यूचर में icici bank के क्रेडिट कार्ड को यूज करना चाहते हैं तो वीडियो को बिना मिस किए एंड तक जरूर से देखना। साथ ही में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सो गाइज, मैंने यहाँ पे आई मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। साइड में आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पास कौन कौन से क्रेडिट कार्ड है। मैं लिमिट इंक्रीज आपको बाद में दिखाऊंगा, बट उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहला मेरे पास है icici bank का प्लेटिनम चिप क्रेडिट कार्ड, जो कि मैंने एफ डी के बेस पे लिया था। अगर आप स्टार्टिंग से मेरे चैनल पे जुड़े हो तो आपको पता होगा, जिसकी लिमिट भी आप देख सकते हो यहाँ पे चौवन हजार नौ सौ रुपए दिखा रखी है। उसके बाद यहाँ पे मेरे को मिला था Amazon पे icici credit card, जिसका लिमिट मेरे को तीस हजार रुपए मिला था। बाद में एक बार लिमिट इंक्रीज का ऑफर है जिसमें दो लाख सत्तर हजार रुपए कर दिया गया। फिर उसके बाद मेरे को icici bank का कोरल रुपे क्रेडिट कार्ड मिला था, जिसका ऑलरेडी मैंने वीडियो भी बना रखा है, जो कि Amazon पे icici कार्ड में जो लिमिट मिला था सेम वही लिमिट कोरल में दिखाया गया। बट अभी आप देख सकते हो मेरे पास कोरल में यहाँ पे एक ऑफर आ रखा है लिमिट इंक्रीज का, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जिसमें आप देख सकते हो लिमिट इंक्रीज का यहाँ पे ऑफर दिखा रखा है, जबकि Amazon पे icici में चेक करते हैं वहां पे सिर्फ मैनेज लिमिट का यहाँ पे ऑफर दिखा रखा है। बट ये हो सकता है शायद मैं यहाँ पे कोरल का लिमिट इंक्रीज कर लूंगा, तो जो Amazon पे icici credit card है उसमें भी मैं इंक्रीज कर पाऊंगा। तो एक लिमिट यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा, वही दोनों क्रेडिट कार्ड में शो करेगा। सो गाइज, अभी हम लिमिट इंक्रीज करके देख लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया Amazon पे icici कार्ड में मैनेज लिमिट का ऑप्शन दिखा रखा है, वहां पे इंक्रीज का ऑप्शन नहीं आ रखा है, जबकि जो कोरल क्रेडिट कार्ड है कुछ महीनों पहले मिला था उसमें यहाँ पे लिमिट इंक्रीज का ऑफर दिखा रखा है।
सो गाइज, मैंने यहाँ पे आई मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ पे जिस भी कार्ड में आपको लिमिट इंक्रीज का ऑफर मिल रखा है उसे हमें यहाँ पे मैनेज पर क्लिक करके ओपन कर लेना। बाकी मेरे पास यहाँ पे इंस्टेंट प्लेटिनम भी है, Amazon भी है, बट इनमें यहाँ पे लिमिट इंक्रीज का ऑफर नहीं है, क्योंकि इसमें ऑफर नहीं है एंड ये एफ डी के अगेंस्ट है तो इसमें ऑफर आएगा नहीं। तो हम यहाँ पे कोरल वाले पे क्लिक करते हैं, जो कि कुछ ही महीने पुराना कार्ड है, इसमें लिमिट इंक्रीज का ऑफर आ गया, वो भी इतना ज़्यादा लिमिट यहाँ पे इंक्रीज करके दिया जा रहा है। तो हम यहाँ पे लेटेस्ट बिल पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा है इंक्रीज लिमिट। तो अभी आप देख सकते हो मेरे कार्ड की लिमिट है दो लाख सत्तर हज़ार रुपये, जो कि पहले मैंने आपको बताया कि अमेजोन वाले कार्ड में तीस हज़ार थी, उसके बाद सीधा दो लाख सत्तर कर दिया। अभी आप देख सकते हो इंक्रीज लिमिट पे क्लिक करके यहाँ पे चार बीस का ऑफर मेरे को मिल गया है। तो मैं अपने इस कार्ड की लिमिट चार बीस कर सकता हूँ। बाद में ये भी देखेंगे कि जो अमेजोन वाला कार्ड है उसमें भी हम चार बीस कर पाएंगे या नहीं। तो आप देख सकते हो इस स्लाइडर को यहाँ पे पकड़ना है एंड एंड में छोड़ देना है। तो अभी आप देख सकते हो चार लाख बीस हज़ार रुपये यहाँ पे दिखा रखा है। नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे भी स्पेंड लिमिट भी आप देख सकते हो। सबमिट पर क्लिक करते हैं। अब जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ पे दिखा रखा है pre confirmation you are almost done, please confirm the detail below to proceed. यहाँ पे आप देख सकते हो दो लाख सत्तर हज़ार रुपये से न्यू क्रेडिट लिमिट दिखा रखी है चार लाख बीस हज़ार रुपये। कन्फर्म पे क्लिक करेंगे तो हमारे कार्ड की लिमिट यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगी। आप देख सकते हो न्यू क्रेडिट लिमिट यहाँ पे चार लाख बीस हज़ार रुपये इस कार्ड की हो गई है। एंड गो बैक पर क्लिक करते हैं। अभी यहाँ पे लेटेस्ट बिल पर फिर से क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो टोटल क्रेडिट लिमिट यहाँ पे चार लाख बीस हज़ार रुपये हो गई है। कुछ मैंने यहाँ पे यूज़ कर रखा है एंड अवेलेबल क्रेडिट लिमिट आप देख सकते हो। अभी ये भी देख लेते हैं कि जो मेरा Amazon pay I C I C I credit card है उसका लिमिट भी मैं यहाँ पे इंक्रीज कर पाऊंगा या फिर उतना ही रहेगा। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं, लेटेस्ट बिल पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे दो सत्तर ही दिखा रखा है। मैनेज पर जाके चेक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑफर क्रेडिट लिमिट भी दो सत्तर है एंड करंट क्रेडिट लिमिट भी यहाँ पे दो सत्तर है। हो सकता है कुछ दिनों में ये चेंज हो जाएगा, अदरवाइज शायद अलग अलग भी हो सकता है।
सो गाइज, मैंने आपको स्टेप वाइज स्टेप बता दिया कि किस तरीके से आप अपने क्रेडिट कार्ड के लिमिट को इंक्रीज कर सकते हो। एंड आपने देखा होगा कि जो मेरा Amazon pay I C I C I credit card limit है उसकी दो लाख सत्तर हज़ार है, जबकि इसकी चार बीस हो गई है एंड उसमें लिमिट यहाँ पे इंक्रीज करने का ऑफर भी शो नहीं हो रहा। तो अभी तक तो एक ही लिमिट पे दो कार्ड यहाँ पे दिखा रखे थे, बट अब जो लिमिट इंक्रीज करने के बाद इसकी तो चार बीस यहाँ पे हो गई है, जबकि अमेजोन की दो सत्तर यहाँ पे शो कर रही है। तो हो सकता है उसकी लिमिट भी यहाँ पे चार बीस हो जाए। तो अगर उसकी लिमिट चार बीस हो जाएगी तो मैं यूट्यूब कम्युनिटी टैब में यहाँ पे पोस्ट कर दूंगा, साथ ही मैं टेलीग्राम पे भी पोस्ट कर दूंगा। अभी बात आती है कि मेरा सिबिल स्कोर कितना है, क्योंकि बहुत सारों के मन में ये डाउट होता है कि आपका सिबिल हाई है इसलिए आपको लिमिट इंक्रीज का ऑफर मिल जाता है, हमारा सिबिल कम है इसलिए लिमिट इंक्रीज का ऑफर नहीं मिलता है। तो ऐसा नहीं होता है। आप मेरा सिबिल भी देख सकते हो, सात सौ छिहत्तर है, साइड में स्क्रीनशॉट आपको मिल जाएगा। साथ ही में एक्सपीरियंस है सात सौ पिचहत्तर, जो कि यहाँ पे गुड कैटेगरी में, एक्सीलेंट में नहीं है, फिर भी यहाँ पे लिमिट इंक्रीज का ऑफर आया है। अभी बात आती है कि जिस कार्ड में मेरे को लिमिट इंक्रीज का ऑफर मिला है वो कितना पुराना है। तो साइड में आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब से यहाँ पे दो महीने पहले मैंने कोरल क्रेडिट कार्ड को अप्लाई किया था। इसका मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे वीडियो भी डाल रखा है। दो महीने बाद इस वाले कार्ड में समथिंग एक लाख पचास हजार लिमिट मेरे को इंक्रीज करके दिया गया है। एंड मेरे पास कितने क्रेडिट कार्ड है वो आपने देख लिया। पहला था मैंने एफ डी के अगेंस्ट लिया था इंस्टेंट प्लेटिनम, दूसरा मेरे को Amazon पे I C I C I card मिला था, तीसरा मेरे को कोरल क्रेडिट कार्ड मिला था। वैसे मेरे पास तीन क्रेडिट कार्ड और हैं। अगर आपको जानना है कि कौन कौन से क्रेडिट कार्ड है, कितने कितने उनके लिमिट है, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, नेक्स्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा। अभी बात आती है कि मेरे को ये ऑफर कैसे मिला, आपको कैसे मिल सकता है। साथ ही में icici bank अपने क्रेडिट कार्ड यूजर को लिमिट इंक्रीज का ऑफर एक साल में कितनी बार देता है। तो मैं आपको बता दूं, इसका तो कोई श्योर एंड फिक्स नहीं है कि आप ये कर लोगे तो आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगी। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ जो मैंने किया है। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड को सही से यूज करते हो तो एक साल में icici bank दो बार अपने क्रेडिट कार्ड यूजर्स को लिमिट इंक्रीज का ऑफर देता है। एंड icici bank की नहीं, अदर बहुत सारे प्राइवेट बैंक है वो भी अपने क्रेडिट कार्ड यूजर्स को दो बार यहाँ पे लिमिट इंक्रीज का ऑफर देता है। मतलब छह महीने में एक बार आपको क्रेडिट लिमिट इंक्रीज करने का ऑफर मिल जाता है। ऐसा मैंने बहुत सारे क्रेडिट कार्ड को यूज करके देख लिया है। जैसे वन कार्ड का यूज किया था, उसमें भी समथिंग छह महीने में मेरे को ऑफर मिल गया था। तो अगर आप अपने कार्ड को अच्छे से यूज करते हो ना तो आपको भी यहाँ पे लिमिट इंक्रीज का ऑफर मिल जाएगा। अब कार्ड को अच्छे से कैसे यूज करना है जिससे आपको ऑफर मिल जाए, सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है आपके क्रेडिट कार्ड की कितनी भी लिमिट यहाँ पे हो उससे तीस परसेंट से ज्यादा आपको यूज नहीं करना चाहिए। जैसे आपके कार्ड की लिमिट यहाँ पे एक लाख रुपए है तो आपको तीस हजार से ज्यादा कभी भी यूज नहीं करना चाहिए। कुछ रेयर केस में आप यूज कर सकते हो, बट ऐसा नहीं कि हर महीने आप पूरी पूरी लिमिट यहाँ पे यूज कर जाओ, क्योंकि कुछ यूजर्स ऐसे हैं उनको एक लाख रुपए का लिमिट मिला ना तो वो पूरा एक लाख रुपए हर महीने यहाँ पे यूज करते हैं, फिर उनका बिल जनरेट होता है, फिर वो वापस रीपेमेंट कर देते हैं, फिर वापस यूज कर लेते हैं। तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना। अगर आप अपने कार्ड की लिमिट को थोड़ा हाई चाहते हो तो तो आपको तीस परसेंट से ज्यादा यूज नहीं करना है। साथ ही में आप ऐसा भी कर सकते हो, जब भी आप कोई प्रोडक्ट बाय कर रहे हो तो कोई एक प्रोडक्ट आपको ई एम आई पे भी परचेज करना चाहिए। अगर आपको नीड नहीं है आप फुल पेमेंट कर सकते हो, फिर भी आपको कोई एक प्रोडक्ट ई एम आई पे परचेज करना चाहिए एंड उसकी ई एम आई को टाइम पे रीपेमेंट करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हो तो आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट भी इंक्रीज हो सकती है। बाकी icici bank के अगर आप यूजर हो तो आपको सारे ऑफर एकदम अच्छे अच्छे मिलते हैं एंड अच्छी खासी लिमिट के साथ मिलते हैं। तो इसका नेक्स्ट में आपको एक वीडियो भी मिल जाएगा, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे लोन के ऑफर आ रखे हैं एकदम हाई हाई यहाँ पे लिमिट के साथ। तो नेक्स्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, तो वो भी जरूर से चेकआउट करना। बाकी इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट बता दिया कि आप कैसे अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज करवा सकते हो। अगर आपको ऑफर नहीं मिला तो ऑफर आपको कैसे मिल सकता है, सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक जरूर से करना, साथ ही में कुछ पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जरूर से करना, साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस करना ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज की इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।